हेलो फ्रेंड्स, सो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं CSS alignment के बारे में, ओके, जिसमें हम देखेंगे कि, कि किसी कंटेंट को किस तरीके से हम सेंटर में ला सकते हैं, लेफ्ट से align कर सकते हैं। एंड साथ ही देखेंगे कि यदि हमारे पास कोई HTML एलिमेंट है एंड उसको मैं चाहता हूं कि वो वर्टिकली एंड Horizontally दोनों तरीके से सेंटर में मैं यदि किसी एलिमेंट को करना चाहता हूं तो वो भी चीज़ हम इसी वीडियो में देखने वाले हैं। ओके, तो आते हैं यहाँ पे index dot H T M L पे एंड यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक पैराग्राफ टैग को क्रिएट कर लेता हूँ। ओके, तो एंड इसमें मैं कुछ डमी कंटेंट ऐड कर लेता हूँ। तो हमारे पास ये एक पैराग्राफ टैग है एंड यहाँ पे आएंगे style dot C S S में एंड यहाँ पे पी टैग को मैं यहाँ पे एक्सेस कर लेता हूँ। ओके, एंड यहाँ पे मैं बॉर्डर अप्लाई कर देता हूँ, बॉर्डर एंड बॉर्डर देता हूँ three pixel solid red. Okay, and इसकी विड्थ मैं सेट कर देता हूँ 200 पिक्सल। ओके जी, एंड इसको कर लेते हैं रन। इसको मैं करूँगा रिफ्रेश, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारे पास ये कंटेंट आ चुका है। ओके, तो चलिए इसमें सारे जो alignment वाले प्रॉपर्टी हैं उसको अप्लाई करके देखते हैं। तो यहाँ पे सिंपली मैं लिखूँगा टेक्स्ट align. यदि हमें सेंटर में करना है तो सिंपली यहाँ पे लिखेंगे सेंटर। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारे जितने भी कंटेंट थे ये अब सेंटर से align हो चुके हैं। ओके, सिमिलरली यदि लेफ्ट में करना हो तो सिंपली यहाँ पे लेफ्ट लिखेंगे। यदि राइट में करना हो सिंपली यहाँ पे राइट लिख देंगे। यदि justify करना हो, justify मतलब कि लेफ्ट एंड राइट से इक्वली ये align होगा। ओके, यहाँ पे सिंपली कर लेते हैं justify. अब आप यहाँ पे देखोगे कि लेफ्ट एंड राइट से ये align हो चुका है, दोनों तरफ दोनों तरफ से ये align होगा। ओके जी, अच्छा जी, तो ये तो हो, हो गई बात कि हमने टेक्स्ट को किस तरीके से align करना है। यदि मैं आपसे बोलूं कि जो पी टैग है इसको सेंटर में लाना है तो आप क्या करोगे? ओके, तो इससे पहले मैंने कितने बार भी आ, कितने बार ये एग्जांपल दे चुका हूँ, आपको पता भी होगा। ओके, तो सिंपली यहाँ पे क्या करना है, मार्जिन लिखेंगे एंड यहाँ पे मार्जिन कर देनी है हमें ऑटो। ओके, अब ये क्या हुआ कि ये vertical-align हो गया है। ओके जी, ये पूरा जो पी टैग है ये vertical-align हो चुका है। अच्छा, इसमें एक और चीज़ होता है, सपोज करो हमारे पास जो कंटेंट है, अब यहाँ पे मैं आ, ये जो कंटेंट है ना, मान लो कि ये कंटेंट कम होता है, तो सपोज करो मैं यहाँ से कंटेंट को कम कर लेता हूँ, बस इतना कंटेंट रहने देते हैं। ओके, अब मैं इसको कर लेता हूँ रिफ़्रेश। ओके जी, इसकी हाइट हमने दे रखी है एंड मैं यहाँ पे हाइट भी दे देता हूँ। तो सिंपली यहाँ लिखूँगा हाइट, हाइट भी मैं दे देता हूँ 200 पिक्सल का। ओके जी, एंड यहाँ पे मैं ये जो कंटेंट है ना, यदि मैं इसको वर्टिकली एंड horizontally सेंटर में लाना चाहता हूँ तो हमें क्या करना होगा, बड़ा ही सिंपल है। तो सिंपली यहाँ पे हम लिखेंगे टेक्स्ट अलाइन सेंटर। इससे क्या होगा कि ये horizontally सेंटर में आ जाएगा। ऑलराइट, अब क्या होगा कि जो लाइन की हाइट है ना उसको बढ़ा देंगे। तो हमारे पास एक प्रॉपर्टी होती है लाइन हाइट की, सिंपली लिखेंगे लाइन हाइट एंड इसकी हाइट जितना हमारा कंटेनर जो पी टैग का हाइट है उतना ही हमें लाइन हाइट देना होगा। सिंपली यहाँ लिखेंगे लाइन हाइट एंड इसको भी कर देंगे 200 पिक्सल। तो ये क्या होगा, ये horizontally एंड वर्टिकली सेंटर में आ जाएगा। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो लोरेम इप्सम है ये बिल्कुल ही सेंटर में आ चुका है। ओके जी, तो ये था कि हम alignment के थ्रू किस तरीके से सेंटर में ला सकते हैं। बट यदि मैं कहूँ कि ये जो पूरा पी टैग है उसको सेंटर में लाना है तो आप कैसे करोगे? ओके, तो सपोज करो ये पी टैग है, मैं यहाँ से लोरेम इप्सम को हटा देता हूँ एंड इसको रैप कर लेते हैं एक डिव के अंदर। यहाँ पे मैंने डाल दिया है डिव एंड जो पी टैग है इसको हम डिव के अंदर रैप कर देते हैं। ओके जी, ठीक है। तो जो डिव है इस पर हम क्या करते हैं, पी के जगह पे यहाँ पे मैं कर देता हूँ डिव एंड इसका बॉर्डर रहने देते हैं, विड्थ कर देते हैं 200 पिक्सल एंड इसकी हाइट भी हम कर देते हैं 200 पिक्सल। ओके, एंड इसका बैकग्राउंड कलर मैं कर देता हूँ हल्का सा ग्रे कलर। तो सिंपली ये ग्रे कलर क्या होता है, D D D. Okay, page को रिफ्रेश कर लेते हैं एंड यहाँ पे आप देखोगे कि हमारे पास एक बॉक्स आ चुका है। ओके, एंड इसके अंदर एक और बॉक्स बनाएंगे एंड उसको हम यहाँ पे सेंटर में लाएंगे। ओके, तो अब क्या हो गया कि यहाँ पे हमने क्या दे रखा था, पी टैग। तो पी टैग पे भी हाइट एंड विड्थ अप्लाई कर लेते हैं। यहाँ पे आ गया पी टैग एंड इसमें मैं अप्लाई करता हूँ हाइट, हाइट दे देता हूँ फाइव फिफ्टी पिक्सल एंड जो विड्थ है ये भी हम दे देते हैं फिफ्टी पिक्सल एंड इसका बैकग्राउंड कलर जो है ये हम कर लेते हैं रेड। ओके, ब्लैक कर लेते हैं। तो ब्लैक का जो कोड होता है हैश ट्रिपल जीरो। ओके, तो ये हमारे पास कोड बन के आ गया है। अच्छा जी, जो डिव है ना, इससे पहले मैंने आपको आ, इससे पहले मैंने आपको वो पढ़ाया था, क्या बोलते हैं उसको, पोजीशंस। ओके, तो पोजीशंस में आप जाओगे तो वहाँ पे ये सारी चीज़ें मैंने बताया था, रिलेटिव एंड एब्सोल्यूट के बीच में रिलेशन क्या है। ओके, इन्हीं को मैं यूज करके जो हमारा कंटेंट है अभी उसको सेंटर में लाएंगे। ठीक है, तो सिंपली जो डिव है इसकी पोजीशन मैं कर देता हूँ रिलेटिव। ओके, इसकी पोजीशन मैंने क्या कर दिया है, रिलेटिव। एंड यहाँ पे आएंगे, पेज को कर लिया रिफ्रेश, तो ये हमारे पास अभी आउटपुट है। जो पी टैग है इसको अभी हम कर लेते हैं पोजीशन एब्सोल्यूट। ओके जी, ठीक है। अब पोजीशन हमने इसको कर लिया एब्सोल्यूट। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जो पी टैग है ना, अब जब हम इसको, जब इसका पेरेंट का जो पोजीशन है रिलेटिव है, अब क्या कर सकते हैं कि हमारे पास जो top left right bottom property है उसको यूज करके हम ये जो ब्लैक वाला बॉक्स है इसको मूव कर सकते हैं। ओके, इसके अंदर ये वाले डिफ के अंदर, चूँकि इसका जो पोजीशन है वो रिलेटिव है, तो अब जो पी है इसमें हम क्या करेंगे, टॉप से दे देंगे फिफ्टी परसेंट। तो क्या होगा कि ये टॉप से फिफ्टी परसेंट नीचे आ जाएगा। किसके फिफ्टी परसेंट, ये जो हमारा डिव है। ओके, सिमिलरली अब इसमें क्या करेंगे कि लेफ्ट से हम करेंगे फिफ्टी परसेंट। ओके, तो लेफ्ट से फिफ्टी परसेंट एंड टॉप से फिफ्टी परसेंट। आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो कंटेनर है ये लेफ्ट से टॉप से फिफ्टी परसेंट नीचे आ गया है एंड ये लेफ्ट से फिफ्टी परसेंट इधर को आ गया है। तो अभी क्या हुआ कि ये कंटेनर का फिफ्टी परसेंट नीचे आ गया है। अब इतना में हम क्या करें कि ये जो बॉक्स है इस बॉक्स का फिफ्टी परसेंट ऊपर चला जाए एंड फिफ्टी परसेंट लेफ्ट में चला जाए, तो ये क्या होगा, ऑटोमेटिकली सेंटर में आ जाएगा। ओके, तो ये चीज़ कैसे करते हैं, सिंपली यहाँ पे जाना होगा एंड हमें लिखना होगा ट्रांसफॉर्म नाम की एक प्रॉपर्टी होती है जो कि आने वाले ट्यूटोरियल्स में मैं आपको बताऊंगा ही। सिंपली यहाँ लिखेंगे ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफॉर्म एंड यहाँ लिखेंगे ट्रांसलेट। ओके, यहाँ पे हम एक्स एंड वाई एक्सिस की वैल्यू दे सकते हैं। ये जो है ये एक्स एक्सिस पे मूव करेगा। ओके, आप यहाँ पे देख रहे हो, एंड ये वाई एक्सिस पे मूव करेगा। तो सिंपली यहाँ पे अब हमें क्या करना है कि भैया तुम यहाँ से माइनस पचास पचास परसेंट चले जाओ। तो ये क्या होगा कि इसका जितना विड्थ है उसका पचास परसेंट ये मूव कर जाएगा। सिंपली यहाँ लिखेंगे fifty percent. Okay, and similarly यहाँ भी हम कर देंगे fifty percent minus fifty percent. Alright guys, तो आप देख सकते हो कि हमारा जो एलिमेंट है ये वर्टिकली एंड हॉरिजॉन्टली दोनों तरीके से सेंटर अलाइन हो चुका है। ओके, सो आई होप कि आपको ये video अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.